इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Clopivas AP 75 टैबलेट दो एंटीप्लेटलेट दवाओं या ब्लड थिनर्स का एक मिश्रण है, जिसे रक्त वाहिकाओं में हानिकारक रक्त के थक्के को जमने से रोकने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह हृदय रोग वाले लोगों में हार्ट अटैक या स्ट्रोक को रोकने में मदद करता है। Clopivas AP 75 टैबलेट को नियमित रूप से हर दिन एक नियत समय पर भोजन के साथ लिया जाना चाहिए। डॉक्टर द्वारा निर्धारित शेड्यूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इसे लेना चाहिए। इसे रोज एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा। Dose और इलाज का समय इस बात पर निर्भर करेंगे कि आपका इलाज किस लिए किया जा रहा है। जब तक आप पूरा कोर्स पूरा न कर लें, तब तक इसे लेना बंद न करें, भले ही आपको बेहतर महसूस होने लगा हो। लाइफस्टाइल में कम फैट की डाइट, व्यायाम और धूम्रपान न करने से इस दवा को बेहतर तरीके से काम करने में मदद मिल सकती है। पेट में दर्द, नील पड़ना, अपच और नाक से खून बहना इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट हैं। इस दवा से ब्लीडिंग का खतरा बढ़ता है, इसलिए शेविंग करने, नाखून काटने और तेज धार वाली वस्तुओं का इस्तेमाल करते समय सावधानी बरतना महत्वपूर्ण है। आमतौर पर इस दवा को लेते समय शराब का सेवन न करने की सलाह दी जाती है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको लिवर या किडनी की बीमारी है तो अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारण की योजना बनी रही हैं अथवा स्तनपान करवा रही हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपको अपनी हेल्थ केयर टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इस दवा से उनका असर प्रभावित हो सकता है या वे इसके असर को प्रभावित कर सकती हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, जिससे आपको भविष्य में और ऐसी वीडियो देखने को मिलती रहे। धन्यवाद।